दोस्तों, इस दुनिया में कोई भी ऐसा घर परिवार नहीं है जिनके पास कोई प्रॉब्लम ना हो, और इस दुनिया की कोई भी ऐसी प्रॉब्लम भी नहीं है जिसका कोई सॉल्यूशन ना हो। लेकिन लोग अपने परेशानियों से निजात पाने के लिए जल्दबाजी में गलत फैसला कर लेते हैं और उनकी मात्र एक छोटी सी गलती की वजह से उनकी खुद की ज़िंदगी तो बर्बाद होती है, उनके साथ साथ और भी न जाने कितने लोगों की ज़िंदगियां तबाह हो जाती है। आज की भी कहानी में सेम कुछ ऐसी होता है। नमस्कार, आदाब, मैं हसमुद्दीन और आप देख रहे हैं Safar Crime Tak. आज की जो सच्ची घटना मैं आपको सुनाने वाला हूँ, ये घटना है उत्तराखंड प्रदेश की। उत्तराखंड का एक शहर पड़ता है रुड़की, और इसी रुड़की का एक थाना पड़ता है मंगलौर। मंगलौर थाने के अंतर्गत एक इलाका आता है मनकापुरा, और इसी मनकापुरा इलाके का रहने वाला है मुस्तकीम खान। मुस्तकीम जिसकी उम्र है लगभग पचपन साल के आसपास। बात कर रहा हूं मैं तेईस अगस्त 2024 की सुबह के करीब 11 बजे के आसपास। दरअसल मुस्तकीम नज़दीकी थाने में जाता है और रोते हुए पुलिस वालों से कहता है कि साहब मेरी मदद कीजिए। हालांकि पुलिस जब मुस्तकीम की हालत को देखती है, पहले उसे तसल्ली से बिठाती है और फिर उससे आराम से पूछताछ करती है कि आखिरकार तुम्हें हुआ क्या है। इस पे मुस्तकीम पुलिस वालों को जवाब देते हुए कहता है कि साहब मेरा एक बेटा है जिसका नाम है सबाज। सबाज जिसकी उम्र है लगभग चौबीस साल के आसपास। दरअसल मुस्तकीम पुलिस वालों से कहता है कि साहब मेरा बेटा जो साइकिल पे कपड़े लेकर गली गली में घूमकर बेचने का काम करता है। दरअसल कल जब मेरा बेटा अपने काम पर निकला है उसके बाद से घर ही वापस नहीं आया है। मैं उसके नंबर पे फ़ोन भी कर चुका हूँ, लेकिन उसका नंबर स्विच ऑफ बता रहा है। मुस्तकीम रोते हुए पुलिस वालों से कहता है कि साहब सबाज मेरा इकलौता बेटा है, प्लीज़ आप कैसे भी करके उसे ढूंढ दीजिए। मुस्तकीम जब अपनी सारी बातें पुलिस को बताता है, उसके बाद से पुलिस मुस्तकीम के ही तहरीर पे उसके बेटे सबाज की गुमशुदगी का रिपोर्ट दर्ज कर लेती है और साथ ही साथ मुस्तकीम से सवाल करती है कि क्या तुम्हें किसी पे शक है कि तुम्हारे बेटे का अपहरण कौन कर सकता है या फिर तुम्हारा बेटा कहाँ जा सकता है। साथ ही साथ पुलिस मुस्तकीम से यह भी सवाल करती है कि क्या तुम्हारे बेटे का किसी के साथ कोई दुश्मनी था। इस पे मुस्तकीम पुलिस वालों को जवाब देता है कि साहब मेरा बेटा बेहद ही सीधा साधा था, उसका किसी के साथ कोई झगड़ा तकरार भी नहीं था। रहा बात अपहरण का, तो साहब मैं बेहद ही गरीब परिवार से हूँ, भला कोई मेरे बेटे का अपहरण क्यों कर सकता है।
मेरे बेटे को गायब हुए लगभग 24 घंटा हो चुका है और अभी तक मेरे पास कोई फिरौती का कॉल भी नहीं आया है। दरअसल मुस्तकीम पुलिस वालों से कहता है कि साहब मेरे बेटे का अपहरण नहीं हुआ है, बल्कि साजिश के तहत शायद उसे कहीं गायब कर दिया गया है। मुस्तकीम जब ये सारी बातें पुलिस से बताता है, उसके बाद से पुलिस मुस्तकीम को घर तो भेज देती है, लेकिन उसके बाद से पुलिस अब शबाज को ढूंढने के लिए अपने दो कांस्टेबल को मनकापुरा इलाके में भेजती है शबाज के बारे में पता लगाने के लिए। उसके बाद से पुलिस खुद शबाज के बारे में पता लगाने के लिए उसके मोबाइल नंबर का कॉल डिटेल्स निकालती है। जब शाम का वक्त होता है, दोनों कांस्टेबल जब थाने में पहुंचते हैं तो पुलिस वालों से कहते हैं कि साहब मनकापुर के कई सारे लोगों से हमने शबाज के बारे में पता किया है। दरअसल लोगों के द्वारा हमें मालूम चला है कि शबाज का एक महिला के साथ में अफेयर चल रहा था जिसका नाम है मर्जीना। लेकिन मर्जीना जो ऑलरेडी शादीशुदा है, जिसके पति का नाम है अफजल। दरअसल अफजल और उसकी पत्नी फिलहाल रुड़की शहर के तेलीवाला कॉलोनी में रह रहे हैं। साथ ही साथ दोनों कांस्टेबल पुलिस को ये भी बताते हैं कि कुछ महीने पहले मर्जीना शबाज के साथ ही लिविंग रिलेशनशिप में रहती थी। दोनों कांस्टेबल जब शबाज को लेकर इस तरह की बातें अपने सीनियर से बताते हैं, इधर पुलिस जब शबाज के कॉल डिटेल्स को चेक करती है तो मालूम चलता है कि 22 अगस्त 2024 को शबाज के नंबर पर एक नंबर से आखिरी बार बातचीत हुआ था। उसके बाद से शबाज का मोबाइल स्विच ऑफ हो गया था। हालांकि पुलिस जब उस नंबर का डिटेल्स निकालती है तो मालूम चलता है कि वो नंबर किसी और के नहीं बल्कि अफजल के ही पत्नी मर्जीना के नाम पर रजिस्टर्ड था। पुलिस को जब इस तरह की डिटेल्स मिल जाती है और कांस्टेबल भी जब मर्जीना को लेकर के पुलिस से इस तरह की बातें बताते हैं, पुलिस को कहीं ना कहीं शक हो जाता है कि शायद मर्जीना शबाज के बारे में जानती होगी। इसीलिए 25 अगस्त 2024 को पुलिस मर्जीना से पूछताछ करने के लिए थाने में बुला लेती है। इधर मर्जीना जब थाने में जाती है तो अपने पति अफजल को भी साथ लेकर के जाती है। दोनों जब थाने में पहुंचते हैं, पुलिस सबसे पहले मर्जीना से सवाल करती है, शबाज कहाँ पे है? इसमें मर्जीना के पति अफजल पुलिस वालों को जवाब देते हुए कहता है कि साहब हमें उसके बारे में कुछ भी नहीं मालूम है। जब झूठ बोलते हैं उसके बाद से पुलिस अब शबाज के मोबाइल नंबर का कॉल डिटेल्स मर्जीना के सामने रखते हुए सवाल करती है कि तुमने 22 अगस्त 2024 को शबाज के नंबर पे कॉल क्यों किया था, क्योंकि उसके बाद से शबाज का नंबर स्विच ऑफ हो गया था। पुलिस जब ये सारी कॉल डिटेल्स मर्जीना के सामने रख करके पूछताछ करती है, मर्जीना अब इधर उधर ताक झाँक करने लगती है, जिससे पुलिस को पूरा यकीन हो जाता है कि मर्जीना शबाज के बारे में जानती है। लेकिन लाख पूछने के बावजूद भी मर्जीना जब अपना मुंह नहीं खोलती है, आखिरकार पुलिस अब मर्जीना के साथ सख्ती से पेश आती है।
पुलिस जैसे ही अपना शक्ति दिखाना शुरू करती है, आखिरकार मर्जीना भी मजबूर होकर अपनी सच्चाई कबूल कर लेती है और पुलिस वालों को जवाब देते हुए कहती है कि साहब शबाज अब इस दुनिया में नहीं है, दरअसल हम दोनों ने उसकी हत्या कर दिया है। हत्या करने की जब बात कहती है सुन करके पुलिस भी एकदम से चौंक जाती है। लेकिन मर्जीना जब इस हत्या की पूरी कहानी बताती है तो वाकई में इसे सुनने के बाद खुद शबाज के अब्बू मुस्तकीम के भी अपने कानों पर यकीन नहीं होता है। दरअसल इस कहानी की शुरुआत होती है घटना से ठीक लगभग एक साल पहले। दरअसल एक साल पहले जो मर्जीना अपने पति अफजल के साथ इसी मंगलौर इलाके में रहती थी। अफजल जो देखने में बेहद ही सीधा साधा है, लेकिन मर्जीना थोड़ी बहुत पढ़ी लिखी भी है और देखने में भी खूबसूरत है। दरअसल मर्जीना के अंदर सोशल मीडिया चलाने का काफ़ी शौक होता है। मर्जीना जब सोशल मीडिया चलाती है और शॉर्ट वीडियोस को देखती है तो देखने के बाद मर्जीना को भी लगता है कि इस तरह की वीडियो तो मैं भी बना सकती हूँ। उसके बाद से खुद मर्जीना अपने ही घर के अंदर शॉर्ट वीडियो बनाने लगती है और फिर उसे लेकर के सोशल मीडिया पे पोस्ट करने लगती है। हालांकि मर्जीना जब इस तरह का वीडियो बनाकर सोशल मीडिया पे पोस्ट करती है, उसका पति अफजल उसे मना करता है, लेकिन मर्जीना अपने पति की एक बात नहीं मानती है और लगातार वीडियो बनाकर सोशल मीडिया पे पोस्ट करने लगती है। इधर शबाज जो गली मोहल्ले में घूमकर साइकिल पे कपड़े बेचने का काम तो करता है, लेकिन साथ ही साथ शबाज के अंदर भी शॉर्ट वीडियो देखने का काफ़ी शौक होता है। शबाज जब अपना सोशल मीडिया ओपन करता है और इधर मर्जीना का जब शॉर्ट वीडियो को देखता है तो देखकर उसे पसंद ही नहीं करता है, बल्कि उसके सारे वीडियो को LIKE भी करता है और साथ ही साथ COMMENT भी करता है। लेकिन शबाज को यह मालूम ही नहीं चल पाता है कि मर्जीना रहने वाली कहाँ की है। जब कुछ महीने का समय गुजरता है, एक दिन शबाज अपनी साइकिल पर कपड़े बेचते हुए मर्जीना के इलाके में चला जाता है और जब मर्जीना को उसके दरवाजे पर देखता है तो देखकर उसके तरफ देखते ही रह जाता है। दरअसल मर्जीना जब सदाब के पास कुछ कपड़े खरीदने के लिए पहुंचती है तो सदाब मर्जीना से कहता है कि मैडम, मैं आपका सारा वीडियो सोशल मीडिया पे देखता हूं। दरअसल जितनी खूबसूरत आप सोशल मीडिया पे दिखाई देती हैं उतनी खूबसूरत सामने भी दिख रही है। पहली नज़र में शबाज जब मर्जीना की खूबसूरती की तारीफ करता है, ये सुनकर मर्जीना को भी अच्छा लगता है। दरअसल पहली नज़र में जब दोनों एक दूसरे से बातचीत करते हैं, शबाज इतने बेहतर तरीके से बातचीत करता है कि मर्जीना को कहीं ना कहीं सदाब की बातें पसंद आ जाती है और बातों ही बातों में अपना मोबाइल नंबर शबाज को दे देती है। उसके बाद से शबाज और मर्जीना अक्सर फ़ोन पे बातचीत करने लगते हैं।
और आखिरकार बातचीत करते करते शबाज और मर्जीना के बीच में प्रेम प्रसंग शुरू हो जाता है। लेकिन दोनों के बीच में जैसे ही प्रेम प्रसंग शुरू होता है और जब कुछ महीने का समय गुजरता है, आखिरकार एक दिन इस बात की जानकारी मर्जीना के पति अफजल को मालूम चल जाता है। हालांकि अफजल जब अपनी पत्नी को समझाने की कोशिश करता है, मर्जीना अपने पति के ऊपर ही टूट पड़ती है और अपने पति को जवाब देते हुए कहती है कि अब मैं तुम्हारे साथ नहीं रह सकती हूँ। दरअसल तब तक काफ़ी देर हो चुकी थी। शबाज और मर्जीना एक साथ रहने का फैसला कर चुके थे। आखिरकार मर्जीना अपने पति अफजल को छोड़ देती है और शबाज के पास चली जाती है और फिर दोनों लिविंग रिलेशनशिप में रहने लगते हैं। मर्जीना जब शबाज के पास चली जाती है, उसके बाद से अफजल अपनी पत्नी के नंबर पे कई बार फ़ोन करता है, उसे समझाने की भी कोशिश करता है, लेकिन मर्जीना अपनी पति की बात नहीं मानती है, जिसकी वजह से अफजल की अपने इलाके में काफ़ी बेइज्जती भी होती है। इधर मर्जीना जब शबाज के साथ लिविंग रिलेशनशिप में रहने लगती है और जब कुछ महीनों का समय गुजरता है, आखिरकार कुछ महीनों के बाद शबाज और मर्जीना के बीच में भी हर छोटी मोटी बातों को लेकर झगड़े तकरार शुरू हो जाता है। दरअसल बात इतनी काफ़ी आगे बढ़ जाती है कि अब मर्जीना को अफसोस होने लगता है कि उसने अपने पति को छोड़कर बहुत बड़ी गलती कर दी है। दरअसल इधर अफजल जो बीच बीच में अपनी पत्नी के नंबर पर फ़ोन तो करता ही था, यही सोच करके एक दिन मर्जीना फिर से अपने पति के नंबर पर फ़ोन करती है और अपनी गलतियों की माफ़ी मांगते हुए कहती है कि अब मैं शबाज के साथ नहीं रहना चाहती हूँ, अगर तुम कहो तो मैं तुम्हारे पास आ जाती हूँ। मर्जीना शबाज को छोड़कर अपने पति के पास वापस आने की जब कहती है, अफजल उसे अपनाने के लिए तैयार हो जाता है। इसीलिए मर्जीना शबाज को छोड़ देती है और फिर से अपने पति अफजल के पास चली आती है। लेकिन जब अपने पति को छोड़ करके जाती है, इधर अफजल की इतनी काफ़ी बेइज्जती होती है कि जब मर्जीना दोबारा जब अपने पति के पास वापस आती है, अब आसपास के लोग तरह तरह की बातें करने लगते हैं। इसीलिए अब अफजल मंगलौर इलाके को छोड़कर अपनी पत्नी को लेकर रुड़की शहर के तेलीवाला कॉलोनी में चला जाता है और वहीं पे एक किराए का कमरा लेकर रहने लगता है। दरअसल तेलीवाला कॉलोनी में अपनी पत्नी के साथ रहने तो लगता है, लेकिन शबाज मर्जीना को लेकर के लोगों से तरह तरह की बातें करने लगता है। दरअसल अफजल का एक छोटा भाई है जिसका नाम है सावेज। सावेज जो इसी मंगलौर इलाके में रहता है। शबाज जब मर्जीना को लेकर लोगों से तरह तरह की बातें करने लगता है, सावेज को पसंद नहीं आता है। दरअसल शबाज की वजह से अब सावेज भी समाज में सर उठा के नहीं चल पाता है। आखिरकार सावेज को जब बर्दाश्त नहीं हो पाता है, एक दिन तेलीवाला कॉलोनी में अपने बड़े भाई अफजल से मिलने के लिए जाता है। सुबह सुबह जब घर पे पहुंचता है, उस वक्त अफजल की पत्नी मर्जीना भी घर पे ही मौजूद थी। सावेज अपने बड़े भाई अफजल से कहता है कि तुम्हें मालूम है ना कि शबाज लोगों के बीच तरह तरह की बातें ही नहीं कर रहा है, बल्कि हमें बदनाम भी कर रहा है, जिस वजह से मैं समाज में अपना सर नहीं उठा पा रहा हूँ। अफजल कहता है कि मुझे ये सब कुछ मालूम है, लेकिन तुम ही बताओ मैं करूँ क्या।
इस पर शबाज अपने भाई को समझाते हुए कहता है कि शबाज को रोकने का मात्र एक ही रास्ता है, क्यों ना हम उसे इस दुनिया से ही हटा देते हैं। सावेज जब शबाज को मारने के लिए कहता है, अफजल इसके लिए तैयार नहीं होता है। अफजल कहता है कि अगर हम शबाज की हत्या करते हैं, डेड बॉडी पुलिस को बरामद हो जाएगी और हमें जेल जाना पड़ जाएगा। इस पर सवेज अपने भाई को समझाते हुए कहता है कि आपको घबराने की कोई ज़रूरत नहीं है, दरअसल मेरे पास एक ऐसा प्लान है कि शबाज की डेड बॉडी किसी को नहीं मिल पाएगी। सावेज अपने प्लान के बारे में बताने से पहले अपने भाई अफजल से कहता है कि भाभी को भी पास बुलाओ, क्योंकि इस प्लान में भाभी को भी साथ देना होगा। अगर हम तीनों मिलकर इस काम को अंजाम देते हैं, हम कभी पकड़े भी नहीं जाएंगे और हमारा टेंशन भी खत्म हो जाएगा। दरअसल सावेज अपने भाई को समझाते हुए कहता है कि आप भाभी से बोलो कि वो शबाज के नंबर पे फ़ोन करें और उसे मिलने के लिए अपने घर पे बुलाए। अगर शबाज हमारे घर पे आ जाता है, उसके बाद से घर के अंदर ही उसकी हत्या कर देंगे और हत्या करने के बाद शबाज की डेड बॉडी को बगल के गंग नहर में फेंक देंगे। सावेज जब अपनी पूरे प्लान के बारे में बताता है, आखिरकार अफजल और उसकी पत्नी मर्जीना इस काम को करने के लिए तैयार हो जाते हैं। और इसी षड्यंत्र के तहत 22 अगस्त 2024 को सुबह सुबह ही मर्जीना शबाज के नंबर पर फ़ोन करती है, उससे मीठी मीठी बात करने के बाद मिलने के लिए अपने घर पे बुलाती है। दरअसल मर्जीना जब इतने महीनों के बाद शबाज के नंबर पे फ़ोन करती है और मिलने के लिए जब बुलाती है, शबाज भी आगे पीछे कुछ भी नहीं सोचता है और मर्जीना से मिलने के लिए तैयार हो जाता है और ठीक 22 अगस्त को दोपहर के वक्त मर्जीना के घर पे पहुंच जाता है। लेकिन शबाज जब मर्जीना के घर पे पहुंचता है तो बगल के ही कमरे में अफजल और उसका छोटा भाई छुप करके बैठे हुए थे। शबाज जब मर्जीना के घर पे पहुंचता है, मर्जीना सबसे पहले शबाज का हाथ पकड़कर उसे कमरे के अंदर लेकर के जाती है। लेकिन जैसे ही कमरे के अंदर लेकर के जाती है, इधर पीछे से अफजल भी अपने भाई को लेकर कमरे के अंदर एंट्री कर जाता है। उसके बाद से तीनों मिलकर के शबाज की गला दबाकर हत्या कर देते हैं। शबाज की जब मौत हो जाती है, उसके बाद से उसकी डेड बॉडी को एक बोरी में पैक कर देते हैं और फिर रात्रि होने का इंतजार करते हैं। जब रात्रि हो जाती है, रात्रि के करीब दो बजे के आसपास अफजल उसका छोटा भाई सावेज शबाज की डेड बॉडी को बाइक पे लेकर के वहां से निकलते हैं और बगल के गंग नहर में ले जाकर के फेंक देते हैं। उसके बाद से शबाज का मोबाइल स्विच ऑफ करने के बाद वापस अपने घर चले आते हैं। वाकई में मर्जीना जब ये पूरी कहानी पुलिस को बताती है, उसके बाद से पुलिस सबसे पहले इन दोनों को लेकर इनके बताए हुए लोकेशन पे जाती है और उस गंग नहर के अंदर पुलिस अपनी तमाम कोशिश करती है, लेकिन बावजूद इसके शबाज की डेड बॉडी पुलिस को बरामद नहीं हो पाती है। उसके बाद से पुलिस मर्जीना के ही तहरीर पर उसके देवर सवेज को भी गिरफ्तार कर लेती है। पुलिस जब इन तीनों को गिरफ्तार कर लेती है, अगले दिन जिला अदालत में पेश करती है, जहां से इन तीनों को जेल भेज दिया जाता है।
दोस्तों, इस पूरी घटना के बारे में आप क्या सोचते हैं? आप अपनी राय हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर दीजिएगा। जाते जाते मैं आपको बता दूं कि कुछ मेरे व्यूअर्स हैं जो रोज़ाना मेरे इस वीडियो को देखते ही नहीं हैं, बल्कि अपना कीमती समय निकाल कर कुछ अपना प्यार भी देते हैं, जिनमें से एक का नाम है राम मिलन। राम मिलन जो गोरखपुर उत्तर प्रदेश के रहने वाले हैं। दूसरे मेरे व्यूअर हैं मुनाजिर आलम। मुनाजिर आलम जो किशनगंज बिहार प्रदेश के रहने वाले हैं। तीसरे मेरे व्यूअर हैं क्यामुद्दीन अंसारी। क्यामुद्दीन अंसारी जो नेपाल के रहने वाले हैं। चौथे मेरे व्यूअर हैं पिंटू साहनी। पिंटू साहनी जो गोरखपुर उत्तर प्रदेश के रहने वाले हैं। लास्ट मेरे व्यूअर हैं राहुल राघव। राहुल राघव जो गांव धतूरी जिला बुलंदशहर उत्तर प्रदेश के रहने वाले हैं। मैं आप तमाम व्यूअर्स को तहे दिल से शुक्रिया अदा करता हूं। कल फिर मिलते हैं एक और नई सच्ची घटना के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।